जय माता दी दोस्तों, jadui totke में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे साल 2023 में लगने वाले पहले चंद्रग्रहण के बारे में, जो कि 5 मई 2023 को लगने जा रहा है। कि 5 मई को लगने वाले चंद्र ग्रहण का समय क्या रहने वाला है, ये कब शुरू होगा और कब समाप्त होगा, क्या ये भारत में दिखाई देगा या नहीं। इसके अलावा हम आपको बताएंगे कि ये चंद्र ग्रहण और किन-किन देशों में दिखाई देने वाला है, क्या इस चंद्र ग्रहण का सूतक काल लगेगा या नहीं। इस ग्रहण की कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल jadui totke को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, साल 2023 का पहला चंद्र ग्रहण 5 मई 2023 दिन शुक्रवार को लगने जा रहा है और इससे पहले 20 अप्रैल को साल 2023 का पहला सूर्य ग्रहण भी लगेगा। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार जब राहु और केतु सूर्य और चंद्रमा का ग्रास करने का प्रयास करते हैं तब उस समय ग्रहण लगता है। दोस्तों, साल 2023 का पहला चंद्र ग्रहण 5 मई 2023 दिन शुक्रवार को लगने जा रहा है। उस दिन वैशाख माह की पूर्णिमा तिथि रहेगी और वैशाख पूर्णिमा को बुद्ध पूर्णिमा का संयोग भी बनता है। आपको बता दें कि सूर्य ग्रहण हमेशा अमावस्या को और चंद्र ग्रहण पूर्णिमा तिथि को लगता है। आपको बता दें कि 5 मई का लगने वाला चंद्र ग्रहण एक उपछाया चंद्र ग्रहण है, जिसमें चंद्रमा थोड़ा सा धुंधला और मटमैला सा दिखाई देता है। ये ग्रहण खुली आंखों से देखे भी नहीं जा सकते हैं। चलिए अब जानते हैं कि साल का पहला चंद्र ग्रहण कब शुरू होगा और कब समाप्त होगा। तो आपको बता दें कि चंद्र ग्रहण की शुरुआत 5 मई की रात को आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर हो जाएगी और इस चंद्र ग्रहण का परम ग्रास रात दस बजकर तिरपन मिनट पर होगा और इस चंद्र ग्रहण की समाप्ति रात 1 बजे हो जाएगी। इस चंद्र ग्रहण की कुल अवधि 4 घंटा 15 मिनट की रहेगी। चलिए अब जानते हैं कि ये चंद्र ग्रहण किन किन देशों में दिखाई देगा। तो आपको बता दें कि ये चंद्र ग्रहण दक्षिणी पूर्वी यूरोप, एशिया, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, प्रशांत महासागर, अटलांटिक और हिंद महासागर के साथ साथ अंटार्कटिका में भी देखा जा सकेगा। लेकिन ये चंद्र ग्रहण भारत में केवल उपछाया चंद्र ग्रहण के रूप में दिखाई देगा, क्योंकि उपछाया चंद्र ग्रहण बहुत ही कमजोर होते हैं, इसीलिए इसका सूतक काल भी भारत में मान्य नहीं होगा। लेकिन जिन देशों में ये चंद्र ग्रहण दिखाई देगा वहां पर इस चंद्र ग्रहण का सूतक काल 9 घंटे पहले ही शुरू हो जाएगा और जो कि ग्रहण के साथ ही समाप्त होगा।
दोस्तों, धार्मिक मान्यताओं के अनुसार ग्रहण के समय कोई भी शुभ कार्य नहीं किया जाता और सूतक व ग्रहण के समय मंदिर के कपाट बंद कर दिए जाते हैं। हालांकि आप ग्रहण व सूतक के समय प्रभु का भजन, मंत्र जाप आदि कर सकते हैं और इस दौरान गर्भवती महिलाओं को भी विशेष ध्यान रखना चाहिए। उन्हें ग्रहण के दौरान घर के बाहर नहीं जाना चाहिए और इस समय भोजन करना, भोजन बनाना, सोना, कपड़े धोना, सिलना, बर्तन धोना जैसे कार्यों की भी मनाही होती है। दोस्तों, ग्रहण समाप्त होने के बाद गंगा जल डालकर स्नान करने के बाद यथाशक्ति दान दक्षिणा करना बहुत ही शुभ माना गया है। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो कमेंट में जय माँ लक्ष्मी या जय माता दी जरूर लिखें। वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।